तो फाइनली आज का आउटफिट ये है। मैंने चश्मा पहन रखा है ओके एंड uh, मैंने ये आउटफिट है मेरा। और आज अपन लोग जाने वाले हैं एक ऐसी जगह ग्वालियर ये मेरा बैग है ओके और ये मेरा वॉच है। देखो आज अपन लोग जाने वाले हैं ग्वालियर की एक ऐसी जगह जो है एयरपोर्ट। एयरपोर्ट के पास एक और एक बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन हो रहा है, वहाँ पे देखने के लिए जा रहे हैं कैसा हो रहा है। एंड आपको एयरपोर्ट भी हो सका तो दिखाऊँगा। वीडियो को पूरी देखना क्योंकि लास्ट में एक बहुत सही और बहुत सुंदर यूनिक चीज़ दिखाने वाला हूँ तो वीडियो को पूरी ज़रूर देखना ओके और ये मैंने एक मास्क लिया है क्योंकि वहाँ पे धूला मिट्टी बहुत होगी बिकॉज़ कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो चेहरे पे ज़्यादा धूला मिट्टी लगे ना और आँखों के लिए चश्मा भी ले लिया सेफ्टी के लिए। देन चलते हैं फिर ओके मैंने लगाया यहाँ का लॉक और ये है मेरी गाड़ी, मैं गाड़ी लेके जाता हूँ अपने दोस्त के घर। मैं दोस्त के घर पहुँचा, उसको गाड़ी दी बिकॉज़ मेरे को पीछे रिकॉर्डिंग करनी थी। अब भाई पूरे टाइम गाड़ी यही चलाने वाला है। तो मैं आपको बता देता हूँ अपन लोग कहाँ कैसे जा रहे हैं। आ, मेरे घर से करीब करीब दस से बारह किलोमीटर दूर एयरपोर्ट है ओके। तो एयरपोर्ट जो है डीडी नगर के पास है। डीडी नगर के थोड़ा सा आगे जाके एयरपोर्ट है। अब यार एयरपोर्ट वहाँ पे अंदर जाना तो शायद इतना अच्छे परमिशन है नहीं आ, या फिर मैं ज़्यादा कुछ फोर्स भी नहीं लगाऊँगा जाने के लिए। मैं बस वहाँ पे एक बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन हो रहा है जो मैं आपको दिखाऊँगा। रास्ते में एक क्रेन जा रहा था ओके। देन हम लोग यहाँ से जाते हैं ये जो है रेलवे स्टेशन पड़ता है उसके आगे जो है फिर मेला ग्राउंड पड़ेगा। देन ये देखो ये है ना कृष्णा टावर पड़ा है जहाँ पे जूडियो है और बाकी सारे बड़े बड़े ब्रांड्स की जो है शॉप्स हैं बहुत सारे बड़े ब्रांड्स की। देन अपन लोग कभी यहाँ पे भी जाएँगे और मैं आपको ज़रूर दिखाने वाला हूँ ये जगह बहुत ही ज़्यादा बड़ा कॉम्प्लेक्स और बहुत ज़्यादा अच्छा कॉम्प्लेक्स है, इसको अपन मॉल भी कह सकते हैं। ओके देन भाई ये है आ, मेले ग्राउंड की रोड और यहाँ से अपन लोग पहुँच गए। ये रास्ते में एक गौशाला पड़ती है, काफ़ी बड़ी गौशाला है, कभी इसके अंदर जाके ही व्लॉग बनाने वाले हैं अपन। ओके ये ये जो गौशाला है ये भी डीडी नगर से पहले ही पड़ती है। ओके देखो कितनी बड़ी गौशाला है यहाँ पे, मैं नहीं मानता कम से कम पाँच से छः हज़ार गाय हो सकती हैं जितना मेरे को दिख रहा था। देन यार रास्ते में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक था, ट्रैफिक को पार कर कुरा के कैसे ना कैसे हम लोग जो है बहुत ज़्यादा अच्छी और बहुत ज़्यादा सही रोड पे पहुँचे। तुम लोग देख सकते हो उसके बाद कितनी सही रोड है। बस यहाँ पे थोड़े बहुत गड्ढे थे जो हमने मैनेज कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बहुत ज़्यादा सही रोड आ गई थी। अगर एयरपोर्ट का जो मैं लिंक है वो मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, मतलब गूगल मैप्स का लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, जिससे जितना मुझे घूमना पड़ा उतना तुम लोग नहीं घूमोगे। ओके, यहाँ से व्यू बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था, मतलब एकदम अच्छा मौसम हो रखा था। देन हम लोग बहुत ही ज़्यादा घूमे, बहुत ज़्यादा हमको घूमना पड़ा। बहुत ज़्यादा घूमने के बाद हम लोग पहुँचे एक रोड पे जहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रहा था। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हम लोग पहुँचे और यहाँ पे मतलब गड्ढे वड्ढे खुद रहे थे, बहुत कंस्ट्रक्शन हो रहा था। लेकिन ये मेन जगह नहीं है, मेन जगह आगे मैं आपको दिखाऊंगा। ये तो कंस्ट्रक्शन वगैरह हो रहा था, गड्ढे वगैरह खुद रहे थे। देन उसके बाद में रोड पे आगे चलते गए हम, चलते गए चलते गए चलते गए। लेकिन फिर मेरे को लगा एक बार पीछे आके उस जगह को देखते हैं। तो पीछे आया तो वो जगह कुछ मैं आपको बताऊंगा कुछ इस तरह की दिख रही थी। ओके, भाई आसपास कंस्ट्रक्शन ही कंस्ट्रक्शन हो रहा था। और फिर मैं जब लौट के आया तो जगह कुछ इस तरह की दिख रही थी, मतलब यहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रहा था और दूर एमिटी यूनिवर्सिटी है, पास में एमिटी यूनिवर्सिटी के बहुत पास पहुँच गए थे, मतलब मेरे घर से बहुत दूर पहुँच चुके थे। यहाँ पे ये जो दिख रहा है कंस्ट्रक्शन साइड है, पूरा व्यू बहुत अच्छा आ रहा था। और यार सबसे बड़ी बात मैं तुमको अभी बताने वाला हूँ, क्योंकि आगे कंस्ट्रक्शन हो रहा है वो बहुत ज़्यादा तगड़ा और बहुत ज़्यादा बड़ा कंस्ट्रक्शन है, ओके। एंड बहुत ही ज़्यादा जो मेन और सुंदर चीज़ है वो तो अभी देखनी रह ही गई है वीडियो में, व्लॉग में, ठीक है। अब देन मैंने उसके बाद गाड़ी मैं चलाने लग गया, क्योंकि मैं रास्ता ढूंढना चाहता था, मेरे को पता नहीं था रास्ता, ओके। देन गाड़ी मैं चला रहा था और मेरा फ्रेंड जो है फ़ोन पकड़ा था, वो जो है पीछे शूट कर रहा था। देन हम लोग वहाँ से पहुँच रहे हैं जगह पे। तो यार जाते जाते आगे जाते जाते हम लोग मेन जगह पे पहुँचे। तो ये हो रहा है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन, मैं आपको दिखाता हूँ कितना बड़ा कंस्ट्रक्शन हो रहा है यहाँ पे। जैसे ही हम लोग यहाँ पे आए तो इस टाइप से कंस्ट्रक्शन हो रहा है। थोड़ा सा अंदर जाके देखते हैं किस तरीके से हो रहा है। देखो कितना बड़ा कंस्ट्रक्शन है, मतलब यहाँ पे जो है एयरपोर्ट बन रहा है। और ये तुमको हो सकता है वीडियो में छोटा लग रहा हो, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा कंस्ट्रक्शन है, बहुत ही ज़्यादा बड़ी बिल्डिंग, या फिर मैं समझ सकता हूँ कि एयरपोर्ट का एक और प्लेटफॉर्म बन रहा है ये। और सामने बहुत ही ज़्यादा खाली जगह थी। मैं थोड़ा सा अंदर गया, मेरे फ्रेंड ने फ़ोन पकड़ रखा था तो वही पूरा शूट कर रहा है, ओके। देन मैं जाके देख रहा था ये क्या कैसे हो रहा है वहाँ पे। लेकिन यार सबसे बड़ी चीज़ मैं तुमको बताऊँ, सामने एयरपोर्ट है और इसके जस्ट सामने ये मेरे को खुदी हुई रोड मिली। और भाई यहाँ पे पता मेरे को क्या दिखा, यहाँ पे minimum to minimum minimum to minimum पचास से साठ मोर थे, लिटरली गाइस पचास से साठ मोर। भाई अगर आप ग्वालियर में आते हो ना दोस्तों, तो देखो खुले पंखा मोर दिखेगा आपको यहाँ पे। आप ग्वालियर में आते हो ना तो आपको पच्चीस तीस मोर देखेंगे मैक्स टू मैक्स। यहाँ पे पचास से ऊपर, पच्चीस तीस, वो पूरे ग्वालियर में आप इधर उधर चले आओगे गाँव वाँव में तब जाके यहाँ पे पचास मोर, लिटरली पचास मोर यहीं पर ही इस एरिया में थे। पचास मोर तो मैंने देखे थे भाई, मतलब हम लोग गिनती तक कर रहे थे, पचास मोर तो मैंने देखे थे। उससे ज़्यादा मोर कुछ इधर उड़ रहे हैं, कुछ उधर उड़ रहे हैं। और मैंने मोरों को इतना उड़ते हुए देखा है, लिटरली गाइस इतनी सुंदर जगह है ना इसके सामने, जहाँ पे मोर उड़ रहे हैं, अपने पंख खोल के उड़ रहे हैं, अपने पंख खोल के नाच रहे हैं। इतनी सुंदर जगह है लिटरली। यहाँ पे मेरा दोस्त गया और मोरों को ढूँढने के लिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया यहाँ पे हमको, बहुत ही ज़्यादा। देन हम उसके बाद यहाँ से लौटे। अब यहाँ पे लौटने में तुमको क्या ध्यान रखना है भाई, यहाँ पे जो है रास्ते में गड्ढे पड़ेंगे और यहाँ पे रोड काफ़ी तुम भूल सकते हो। तो यार तुम लोग थोड़ा सा अपने घर का जो है लोकेशन को मतलब लोकेशन को वहाँ पे पॉइंट मतलब पिन करके जाना, जिससे बाई चांस तुम खो जाओ तो तुम जगह ढूंढ लो, ओके। देन बाकी लोकेशन तो मैं तुमको डिस्क्रिप्शन में दे ही दूंगा। बाकी वीडियो कैसी लगी है ज़रूर बताना और नेक्स्ट।